Good morning class fourth. Subject है आपका कंप्यूटर्स और इसमें हम अपना first lesson types of computer हम कर चुके हैं। इसकी एक्सरसाइजेस हम कर रहे हैं, ठीक है। तो लास्ट वीडियो में हम इसमें थर्ड क्वेश्चन तक हम कर चुके हैं, answers the following question in short. और आज हम करेंगे पेज नंबर एट में answer the following question in detail. तो फर्स्ट क्वेश्चन आज हम इसका करेंगे, what are the differences between desktop and laptop computers. ठीक है, तो ये हमने किया था कि डेस्कटॉप कंप्यूटर और लैपटॉप कंप्यूटर आपके क्या हैं, तो इनके डिफरेंसेस हम देखेंगे कि क्या इनके बीच में क्या है अंतर है। तो इसे आप कॉपी में अच्छे से नोट डाउन आप करेंगे। लेसन नंबर वन है आपका Types of computer. ठीक है, फोर्थ क्वेश्चन है आपका answer the following question in details. Detail में आपने, ठीक है, अच्छे से डिटेल में आपने क्या करना है, आंसर्स देने हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या है आपका, differences between the desktop and laptop computer. अंतर बताना है आपने कि डेस्कटॉप कंप्यूटर और लैपटॉप कंप्यूटर के बीच में। तो इस तरीके से बीच में लाइन करके आप करेंगे, एक तरफ डेस्कटॉप कंप्यूटर आप लिखेंगे और दूसरी तरफ आप लिखेंगे लैपटॉप कंप्यूटर। तो डेस्कटॉप कंप्यूटर का पहला पॉइंट क्या है देखेंगे, it needs external devices to be fully function. इसे बाहरी डिवाइसेस की ज़रूरत होती है क्योंकि इसमें देखिए आप कंप्यूटर होता है, इसमें फोर मेन पार्ट्स होते हैं आपके, मॉनिटर है आपका, कीबोर्ड है, माउस है। तो इन्हें अपने जो आपका डेस्कटॉप कंप्यूटर होते हैं इसको डिवाइसेस की जो मेन पार्ट्स एक्सटर्नल डिवाइसेस है अपने काम करने के लिए, ठीक है, इनको ज़रूरत होती है। लेकिन जो आपका लैपटॉप कंप्यूटर होते हैं ये क्या होते हैं आपके, it is all in one computer system. ये क्या होता है, सिंगल यूनिट होते हैं, इसलिए ठीक है, तो ये आपके क्या होते हैं, सिंगल यूनिट कंप्यूटर सिस्टम होते हैं। ठीक है, दूसरा पॉइंट क्या है, it is large in size. जो डेस्कटॉप कंप्यूटर होते हैं ये क्या होते हैं, साइज़ में बड़े होते हैं। इसी के अपोजिट जो लैपटॉप कंप्यूटर होते हैं वो कैसे होते हैं, it is small in size. ठीक है, थर्ड पॉइंट है डेस्कटॉप कंप्यूटर में क्या होता है, it is not a portable according to their size. क्योंकि इनका साइज़ बड़ा है इसलिए ये पोर्टेबल नहीं है, इन्हें हम एक जगह से दूसरी जगह तक हम नहीं ले जा सकते हैं। ठीक है, it is easily portable. जो लैपटॉप कंप्यूटर होते हैं ये छोटे होते हैं साइज़ में, है ना, स्मॉल इन साइज़, तो हम इसे ईजिली आराम से इसको अपने साथ कहीं भी ले जा सकते हैं। नेक्स्ट है आपका फोर्थ पॉइंट है डेस्कटॉप कंप्यूटर का, it runs only on main power supply. अब देखिए जो आपका डेस्कटॉप कंप्यूटर होते हैं ये जब आप बिजली आती है, इलेक्ट्रिसिटी होती है, तभी आपके क्या करते हैं, वर्क करते हैं डायरेक्टली पावर सप्लाई में, मेन पावर सप्लाई में क्या करते हैं, मेन पावर जो होती है, ठीक है, स्विच बोर्ड में आप इसका प्लग लगाते हैं तभी आप काम करते हैं ना। लेकिन जो आपके लैपटॉप कंप्यूटर होते हैं it can run on battery. ये आपके मोबाइल फ़ोन की ही तरह आप इनको क्या करते हैं कि बैटरी को चार्ज करते हैं, तब आपका ये कंप्यूटर आपके काम करते हैं। ठीक है, आपने एक बार चार्ज कर दिया फिर आप इसमें अपना काम ईजिली आप कर सकते हैं। फिफ्थ है आपका external keyboard and mouse are necessary to work. अब देखिए इसमें कीबोर्ड एंड माउस यानी कि जो डिवाइसेस हैं, जो एक्सटर्नल डिवाइसेस हैं, ठीक है, जो मेन पार्ट्स आपके कंप्यूटर के होते हैं डेस्कटॉप कंप्यूटर के लिए, उन आप करने के लिए, काम करने के लिए उनको कीबोर्ड माउस की ज़रूरत होती है, ठीक है। लेकिन जो आपके लैपटॉप कंप्यूटर्स होते हैं वो क्या होते हैं, कीबोर्ड और माउस are in built. Keyboard और माउस पहले से ही इसमें होते हैं, क्योंकि जो आपके लैपटॉप कंप्यूटर होते हैं वो सिंगल यूनिट होते हैं ना, सभी कुछ उसमें पहले से ही उसमें एक ही यूनिट में सब कुछ आपको दिया जाता है। लेकिन जो आपका डेस्कटॉप कंप्यूटर में होता है उसमें आपको मॉनिटर के साथ साथ कीबोर्ड, माउस, सीपीयू ये सभी आपको जो पार्ट्स होते हैं वो लेने पड़ते हैं, ठीक है। तभी आपका जो कंप्यूटर है, डेस्कटॉप है, वो क्या कर पाता है, वर्क आपका करता है। और जो आपका लैपटॉप कंप्यूटर होता है वो एक सिंगल यूनिट होता है, ठीक है। इस तरीके से एक डिब्बा, इस तरीके से कि आपका ऐसे तो होता है, ठीक है। इसी में आपका क्या होता है, एक सिंगल यूनिट एक होता है आपका, उसी में सारा आपका काम आपका होता है। तो ये आप अच्छे से फर्स्ट क्वेश्चन आप नोट करेंगे, कॉपी में अच्छे से नोट इसे करना है, ठीक है। और साथ साथ कोशिश करें कि लर्न भी आप करते रहें। So thank you class.